क्रॉस प्रोडक्ट को समझना थोड़ा सा मुश्किल है, लेकिन मैं आपको और भी आसान बना के दूंगा। क्रॉस प्रोडक्ट क्या करती है, जब आप उन दो चीज़ों को, दो vectors को मल्टीप्लाई करते हैं, वो आपको एक तीसरा वेक्टर देती है, ठीक है। वो तीसरा वेक्टर क्या होता है, इसको हम अंडरस्टैंड करते हैं, और तीसरा वेक्टर हमारे पास किस तरीके से आता है। और ऑब्वियसली हमें स्पेस का भी ख्याल रखना है। स्पेस कौन सी, वेक्टर स्पेस, अभी मैं आपको बताता हूँ वो क्या होती है। सो, सबसे पहले तो जब आप क्रॉस प्रोडक्ट्स की बात करते हैं, cross product of vector, this will give you another vector, ठीक है, ये तो पहले याद रखें। अब मेरे पास है दो वेक्टर, वेक्टर ए जिसकी वैल्यूज है मेरे पास एक, दो और तीन, and then I have another vector called vector B जिसकी वैल्यू है तीन, चार, पाँच। ये मेरे पास दो वैल्यूज आ गई। अब इन दोनों की मैंने क्रॉस प्रोडक्ट देखनी है, यानी कि ए वेक्टर का क्रॉस प्रोडक्ट देखना है बी वेक्टर के साथ, राइट। तो आपको इसमें एक रूल समझना है। रूल क्या है वो मैं अभी आपको बताता हूं और इसके ऊपर हम बात करते हैं। क्योंकि हम थ्री डायमेंशनल स्पेस के अंदर देख रहे हैं तो थ्री डायमेंशनल स्पेस के अंदर ये क्रॉस प्रोडक्ट होती है, ठीक है। क्वेश्चन मेरा ये है आपसे कि क्या टू डायमेंशन के अंदर हम देख सकते हैं क्रॉस प्रोडक्ट या नहीं, ठीक है। ये आपसे मेरा क्वेश्चन है जो आपको आ, मैंने एडिशन के तरीके से सिखाया था। आपने देखना है कि टू डायमेंशन के अंदर क्या हम क्रॉस प्रोडक्ट ले सकते हैं या नहीं। But for now we will see कि ये किस तरीके से होता है। सबसे पहला काम आपने ये करना है कि आपने पहली रो को भूल जाना है। पहली रो को भूल जाएं, फिर आप क्या करें, जो आपके पास ये दो है इसको आपने पांच के साथ मल्टीप्लाई कर देना है, ठीक है। फिर तीन को चार के साथ कर देना है, यानी कि पहला ऑपरेशन ये होगा, दूसरा ये, राइट। क्रॉस वन ऊपर से नीचे, तीन नीचे से ऊपर, ठीक है। अब देखते हैं इसको लिखना हमने कैसे है। इसको लिखना हमने कुछ इस तरीके से है। यहां पे हम कहेंगे दो पांच बार, टू मल्टीप्लाइड बाय फाइव लिख दिया, एंड then minus तीन मल्टीप्लाइड बाय चार, ये आ गया हमारे पास। तो ये आ गया हमारा पहली टर्म, यानी कि तीन टर्म्स में इसका आंसर आना है। पहली टर्म हमारे पास आ गई ये वाली, दूसरी अब देखनी, फिर तीसरी। अब हमने क्या करना है, दूसरे स्टेप के अंदर हमने पहली भूली थी, अब मिडल वाली भूल जानी है, ठीक है। मिडल वाली भूलने के बाद हम क्या करेंगे, हमारे पास दो सीन बनेंगे और इन दोनों सीन्स के अंदर हम अब अभी हमने क्या करना है, हमने नीचे से ऊपर स्टार्ट करना है। हम यहां से तीन को तीन के साथ मल्टीप्लाई करेंगे और फिर हम एक को पांच के साथ करेंगे। तो ये हमारे पास तीसरा स्टेप होगा।
और ये हमारे पास चौथा होगा। तो यहां पे हम क्या करेंगे, सिंपली ए थ्री को हम इसके साथ मल्टीप्लाई करने वाले हैं। तो इसको हम बोलते हैं तीन ज़रब तीन माइनस, यहां पे अगर आप गौर करें तीन ज़रब तीन माइनस, अब हमारे पास क्या आएगा, एक ज़रब पांच। अब हमने क्या करना है, तीसरी को भूल जाना है और पहली में सीक्वेंस सेम रखनी है। फिर हमने क्या करना है, अब यहां से एक ज़रब चार, दो ज़रब तीन, ठीक है, बस इतनी सी बात है। तो हमारे पास इसका आंसर क्या आता है, लेट्स सी, इसका आंसर आता है दो ज़रब पाँच दस माइनस तीन ज़रब चार बारह, दस माइनस बारह, दूसरी का आता है नौ माइनस पाँच, तीसरी का आता है चार माइनस छः। तो अगर मैं इसको लिखूं यहाँ पे तो ये किस चीज़ तरीके से होगी, दस माइनस बारह माइनस दो, नौ माइनस पाँच चार, चार माइनस छः माइनस दो। तो ये हमें इस तरीके से क्रॉस प्रोडक्ट का आंसर एक अदर वेक्टर में आ जाएगा। क्योंकि हमने तीन बाय थ्री डायमेंशन वाले वेक्टर को किया था, ठीक है, थ्री फोर एंड फाइव को, यानी कि तीन तीन टर्म्स वाले को किया था, तो हमारे पास जो वेक्टर एन पे आया वो भी इसी तरीके से आया। अब रूल मैं आपको समझाने लगा हूं कि आपको रूल कैसे समझना है। मैंने जो अपने पास लिखा हुआ है that is something like this. पहला काम, leave first row, leave first row, ठीक है, ये रो छोड़ने के बाद आपने इस तरीके से पहला ऑपरेशन करना है, देन माइनस इस तरीके से दूसरा। फिर आपने क्या करना है, leave middle row and then you will do this one first, यानी कि तीसरा, फिर इस तरीके से चौथा, माइनस लगाना है सेंटर में, ठीक है। एंड देन आप क्या करेंगे, leave last row and then you will do पांचवा इस तरीके से, छठा इस तरीके से और माइनस। तो ये आपको एक एक टर्म देगा, यानी कि एलिमेंट देगा फॉर योर वेक्टर, ठीक है। अब अगर इसको x, y और z बोलें तो ये हमारे पास कुछ इस तरीके से आ जाता है। अगर आप वेक्टर के प्रोडक्ट को देखेंगे तो x, y ये इस तरीके से हो जाएगा और z इस तरीके से ऊपर को निकलेगा, ठीक है। जो प्रोडक्ट होगा वो 90 का एंगल बनाएगा इन दोनों के साथ।
राइट, जिनको हम यानी कि ए वेक्टर को बी वेक्टर के साथ जब हम प्रोडक्ट बना रहे हैं, क्रॉस प्रोडक्ट, तो ये ऊपर को मूव करेगा। और इसको समझाने का तरीका अक्सर औकात लोग जो अडॉप्ट करते हैं वही मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। क्रॉस प्रोडक्ट को राइट हैंड रूल के साथ करते हैं, cross product and right hand rule. मैं कोई तस्वीर उठा के लाता हूँ और वो आपको समझाता हूँ कि किस तरीके से हमारे पास इसका फिर आंसर आता है। I hope I can find online, क्योंकि मैं खुद से इतना अच्छा आर्टिस्ट नहीं हूँ, otherwise I could have designed myself. होगा क्या कि आप बेसिकली ए वेक्टर जो है आपका ये वाली फिंगर है, ए वेक्टर ऐसे हो गया, ठीक है, बी वेक्टर आपका ये है, ठीक है। जब आप इन दोनों का क्रॉस प्रोडक्ट लेंगे, ये अगर आप गौर करें तो स-, जो आपका प्रोडक्ट है वो आपका अंगूठा है, तो बेसिकली इससे 90 का एंगल बनाएगा, ए और बी से ये 90 का एंगल अंगूठा बना रहा है। तो इसको समझाने के लिए मैं अभी एक डेफ-, एक मेरे पास आ गई है एक फिगर, मैं इसको यहाँ पे पेस्ट करता हूँ and hopefully I can paste that. ये जी मेरे पास राइट हैंड रूल की एग्जांपल है जी, ये मैं आपको थोड़ा सा जूम इन करके समझा देता हूँ। तो हमारे पास क्या होता है, जब हमारे पास ए कोई चीज़ है लाइक दिस, ये हमारा वेक्टर ए है, ठीक है, ये वाले वेक्टर ए साहब हैं हमारे, ये वाले, ठीक है, ए ये, ये वेक्टर ए को अगर शो कर रहे हैं इस तरीके से वेक्टर ए बन गया, फिर ये वेक्टर बी इस तरीके से बनेगा और इनके क्रॉस प्रोडक्ट जो होगी वो बेसिकली 90 का एंगल बनाते हुए ऊपर को मूव करेगी। So whenever you have a cross product of two vectors, usually three D space के अंदर वो कुछ इस तरीके से दिखाई देगी। इसको राइट हैंड रूल बोला जाता है। और राइट हैंड रूल आपको समझने के लिए क्यों ज़रूरी है, क्योंकि आपको एक वेक्टर तो मिलता है लेकिन वो वेक्टर करता क्या है आपके vectors के साथ, यानी कि अगर आप दो को क्रॉस प्रोडक्ट लेते हैं तो जो तीसरी आपके पास आती है उसकी डायरेक्शन भी तो देखनी है ना हमने, हमने सिर्फ उनकी वैल्यू तो नहीं ना देखनी 6 4 5। तो ये जो डायरेक्शन है हमारे पास ये बेसिकली आपके पास राइट हैंड रूल के मुताबिक चलती है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको vectors की क्रॉस प्रोडक्ट्स जो हैं वो मिल जाती हैं। और इसी तरीके से क्रॉस प्रोडक्ट जो है वो बहुत मशहूर है, ख़ास तौर पे जब आप डिफरेंट किस्म के रूल्स जो हैं वो देखते हैं। समझ आ गई जी बात की यहाँ तक? होपफुली आपको कॉन्सेप्ट जो हैं वो क्लियर हो रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता, और मैं ये भी उम्मीद करता हूँ कि आप खुद से भी कुछ सीखेंगे और यहाँ पे जितनी चीज़ें मैं आपको सिखा रहा हूँ वो भी आप देख रहे होंगे। एक क्वेश्चन अब मेरा आप लोगों से है कि अभी तक हमने जितनी टर्मिनोलॉजीज़ अभी सीखी हैं, ख़ास तौर पे vectors की, और वेक्टर के सामने लीनियर कम्बिनेशन उनका क्या होता है, वेक्टर स्पैन क्या होता है, और किस तरीके से हम ऐड करते हैं टू vectors को, और उसको कंबाइन करने के बाद हमारे पास कौन-कौन सी चीज़ें आती हैं, इंटरसेप्ट क्या होता है, कोऑर्डिनेट्स क्या होते हैं, कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स क्या होते हैं, vectors कैसे आते हैं, vectors को स्केलर vectors स्केलर के साथ कैसे मल्टीप्लाई किया जाता है, और कौन-कौन सी चीज़ें हमारे पास जो आज हमने सीखी हैं पिछले लेक्चर्स के अंदर, प्लीज़ उनको राइट डाउन कीजिएगा ज़रा चैट के अंदर, then we will move forward.